अस्सलाम वालेकुम friends, my name is bilal Chhina, welcome to my YouTube channel bilal programmer. Friends, आज हम लोग लेक्चर नंबर सेवन के अंदर पढ़ेंगे कि हमारे पास एक ये अल, अल्फ़ाबेट है, तो इस अल्फ़ाबेट में लेंथ टू और लेंथ थ्री में पॉसिबल strings किस तरह से निकालते हैं। तो जिस तरह हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था अपने कि हमारे पास जो है ये अल्फ़ाबेट है, इसकी लेंथ टू और लेंथ थ्री कितने बने, कितनी बनेगी, इसके अंदर वर्ड्स कितने आएंगे। जिस तरह हमने देखा था फोर की जो है फोर, फोर जो है टू लेंथ में जो हमारे पास फोर वर्ड्स आएंगे, ये किस तरह से आते हैं, ये A B B B A, तो ये सारे का सारा जो है आज वो मेथड पढ़ते हैं, मैं आपको ये आज ये सिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे लेंथ टू के। तो आप लेंथ टू में, अब मैं यहाँ पे लिखने लगा हूँ लेंथ टू। सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिखते हैं। अल्फ़ाबेट में हमारे पास क्या है फ्रेंड्स, मेरी राइटिंग तो इतनी अच्छी नहीं है इस पे माउस पे लिखने की, लेकिन आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी इसकी। तो अब क्या करना है, लेंथ टू, लेंथ टू में हम लोगों ने क्या निकालना है इसके स्ट्रिंग। अब इसका एक फार्मूला है, अपने फार्मूला को याद रखना है। लेंथ टू है ना, तो सबसे पहले टू की पावर टू, लेंथ टू की कितने होंगे टोटल वर्ड निकलने वाले, फोर, फोर होंगे हमारे पास। तो अब इसका फार्मूला हमारे पास क्या होगा कि हमने यहाँ पे लिखना है टू, लेंथ टू है इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे टू। मैंने टू लिखा, इसको ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ज़ीरो और फिर टू लिखेंगे और वन। ये हमारे पास क्या आ गया टू, ये वन लेंथ होगी, ये टू लेंथ होगी। अब क्या करेंगे कि ज़ीरो पावर अगर किसी ऊपर हो तो उससे क्या मुराद होगा कि वो अगर किसी की पावर ज़ीरो हो तो वन के इक्वल होता है। फॉर एग्जांपल अगर x की पावर मैथमेटिकल में, मैथ में जब हम लोग करते हैं x की पावर अगर ज़ीरो हो जाए तो वो किसके इक्वल हो जाती है, वन की। अगर a की पावर हमारे पास ज़ीरो हो तो वो किसके इक्वल होगा, फिर भी हमारे पास जो है वन के इक्वल होता है। तो अब ये हमारे पास वन के इक्वल, अब वन के इक्वल आ गया। अब हमने क्या करना है, अब हमने इसमें से a और b को जो है एक बार लिखना है हमने a, क्योंकि a आया, एक बार लिखेंगे हम लोग b, फिर से एक बार a लिखेंगे, फिर से b लिखेंगे। अब ये लिखना कब तक है, फोर तक, फोर टाइम। आप देख सकते हैं एक, एक, दो, तीन, चार, ये हो गया। ये फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ पॉसिबल स्ट्रिंग निकालने का। अब, अब आपने क्या करना है, टू, टू की पावर क्या है, वन। अब जब टू की पावर वन हो तो इक्वल टू क्या होगा, फिर टू ही होगा। अब इससे क्या मुराद होगा, इससे मुराद ये होगा कि आपने दो दफ़ा पहले जो लिखना है वो ए लिखना है, फिर दो दफ़ा आपने लिखना है बी।
तो जब आप लिख लेंगे ये तो अब ये बन गया हमारे पास, ये पहला हमारे पास जो स्ट्रिंग, ये दूसरा स्ट्रिंग, ये तीसरा और ये चौथा। अब यहाँ पे हम लोगों ने ये लिखना है, ए ए लिखेंगे फर्स्ट, हम लोग लिखेंगे ए ए, तो ए ए लिख दिया। फिर जो हम लिखे, लिखेंगे ए बी, तो हमने यहाँ पर जो है ए बी लिख दिया। फिर हम लोग लिखेंगे बी ए, फिर हम लोग यहाँ पर बी ए लिख दिया। फिर हम लोग लिखेंगे बी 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 बी। तो ये हमारे पास जो है इस तरह से इसके पॉसिबल स्ट्रिंग जो है वो फाइंड आउट हो चुके हैं। जिस तरह हम लोगों ने यहाँ पर देखा था कि ये हमने निकाला था ए ए ए बी है तो बी ए। अब अगर हमारे पास लेंथ जो है, लेंथ जो हमारे पास तीन हो, अगर तीन लेंथ हो यही अल्फ़ाबेट हो तो किस तरह से निकालेंगे। ये मैंने ऑलरेडी एक निकाल, एक जो है वो निकाला हुआ है, तो आप देख सकते हैं कि दो की पावर ज़ीरो है, ज़ीरो यानी कि वन के इक्वल, ज़ीरो जो है वन के इक्वल, यानी कि एक एक बार रिपीट होगा। एक बार ए आ गया, बी आ गया, ए आ गया, बी, कब तक, एट तक, क्योंकि लेंथ थ्री की लेंथ क्या बनेगी हमारे पास, थ्री की एट, तो ये स्ट्रिंग आ गई। टू से, टू से मुराद क्या होगा कि दो बार ए आएगा और दो बार बी आएगा, दो बार ए दो बार बी, और टू की पावर टू है फोर, यानी कि फोर बार, पहले हमारे पास फोर बार क्या आ गया ए, फोर बार ए आ गया ये, ये वाला, फिर फोर बार क्या आ गया बी आ गया। ये इसका फार्मूला है पॉसिबल स्ट्रिंग निकालने का। अब हमने ये डायरेक्ट उठाया इसको, पहली लाइन को A A triple A triple A, फिर B B sorry A A B A A B, ये उठाया और हमने इसको जो है वैजिट्स सबके सब लिख दिया। अब ये गिन सकते हैं one two three four five six seven eight, इसके अंदर एट वर्ड, एट वर्ड्स जो हैं वो बन चुके हैं। इस तरह से सिंपली आप लोग जो है इसके पॉसिबल स्ट्रिंग्स जो है निकाल सकते हैं। फोर हो तो फोर को कैसे निकालेंगे, सिंपल ऐसे ही लिखना है आपने, ज़ीरो वन टू, टू की पावर जो है वो थ्री आ जाएगी, एट होगा तो वो एट टाइम आप लोग ए लिखेंगे, एट टाइम फिर बी लिखेंगे। उसकी जो है उसको जिस तरह मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि फोर की एट की जितनी भी लेंथ हो कितनी निकलेगी, तब तक आप लोग ये लिख सकते हैं। तो इस तरह से पॉसिबल स्ट्रिंग्स जो है वो निकालते हैं आसान मेथड से। तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़े, पढ़ेंगे क्लीन स्टार क्लियर। तो आज का लेक्चर अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन जो हैं वो मौसूल हो चुके हैं। तो अपना ख्याल रखिएगा, जो हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।